Good morning everyone. अच्छा बच्चे, हम Capital Gains में बेटा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हम डिस्कस कर रहे थे बेटा। अगले टॉपिक पे चलते हैं, very very important. Cost of acquisition of assets acquired before first April 2001। ध्यान से बेटा मेरी बात सुनना। Cost of acquisition of assets acquired prior to, prior to 1st April 2001। बेटा काफी इंपॉर्टेंट केस है, बहुत यूज होता है, है सिंपल। इसमें लिखना acquired by assessee, acquired by assessee, और यहां पर लिखना acquired by previous owner, acquired by previous owner. बेटा मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं, ध्यान से सुनिए मेरी बात। एग्जाम्पल सुनो बेटा। बेटा एक पर्सन है मिस्टर ए, मिस्टर ए, जिसने एक लैंड परचेज किया था, जिसने एक लैंड परचेज किया था इन प्रीवियस ईयर 95-96, और उसने ये लैंड उस वक्त 95-96 में 2 लाख रुपए का खरीदा था। उसने ये लैंड 95-96 में 2 लाख रुपए का खरीदा था। ठीक है बेटा, क्लियर। अब सुनना बेटा, आप पता है क्या, मैं आपको ना एक बात अभी नहीं बता रहा हूं, बाद में आपको खुद समझ आ जाएगी कि हम ये फर्स्ट अप्रैल 2001 ही क्यों ले रहे हैं और कोई डेट क्यों नहीं। ये आपको लेटर ऑन समझ आएगा बेटा, मेरी बात सुनना बेटा। एक बात याद रखना, अगर असेसी, मिस्टर ए कौन है बेटा हमारा असेसी, अगर कोई असेसी असेट एक्वायर करता है एक चार दो हजार एक से पहले, फर्स्ट अप्रैल 2001 से पहले एक्वायर करता है, तो हमारे वाले केस में उसने असेट 95-96 में एक्वायर करा, मतलब प्रायर टू फर्स्ट अप्रैल 2001 एक्वायर करा। तो बेटा इस केस में ना कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, इस केस में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 2 लाख नहीं मानी जाती है बेटा। ऑल्दो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 2 लाख है, बट 2 लाख नहीं मानी जाती है। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन पता है बेटा कितनी मानी जाती है? एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और fair market value as on first April 2001, दोनों में से which ever is higher, दोनों में से जो भी हायर है उसे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन माना जाएगा। तो मुझे बताओ आपकी एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इस असेट की क्या है? एक्चुअल में 2 लाख, एक्चुअल तो 2 लाख ही है, और 1 अप्रैल 2001 की फेयर मार्केट वैल्यू कितनी है? सपोज 5 लाख। और बेटा मेजॉरिटी केसेस में ऐसा ही होता है, actual cost of acquisition generally बेटा कम होती है और 1 अप्रैल 2001 की फेयर मार्केट वैल्यू जनरली बेटा ज्यादा होती है। दोनों में से विच एवर इज हायर, तो बेटा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितनी मानी जाएगी? रुपीज 5 लाख, जो भी हायर है रुपीज 5 लाख। समझ आया बेटा ये वाला केस? ये कौन से असेट्स के ऊपर एप्लीकेबल होगा बेटा? जो असेसी ने एक्वायर करे हैं प्रायर टू फर्स्ट अप्रैल 2001। अगर आपने कोई असेट फर्स्ट अप्रैल 2001 को या उसके बाद एक्वायर करा है तो ये वाला रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। ये आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बनेगी। बेटा काफी यूज होता है ये वाला पॉइंट, इंपॉर्टेंट है, कॉपी करो, फिर आगे चलते हैं। ठीक है, चल, अब मेरी बात सुनना बेटा, अब मेरी बात सुनना। अब दूसरा केस, अब ये देखना है सबने, करा हुआ है आप सबने। एग्जाम्पल बेटा, ये फादर हैं ये फादर है और बेटा ये सन है, ये फादर है और ये सन है। बेटा जो फादर थे ना, उन्होंने एक लैंड परचेज किया था इन 95-96 फॉर रुपीस 2 लाख। तो फादर ने एक लैंड 95-96 में खरीदा था बेटा 2 लाख रुपए का। कब खरीदा था? 95-96 में। कितने रुपए का? 2 लाख रुपए का। ठीक है बेटा, फादर ने क्या करा, फादर ने ये सन, फादर ने ये लैंड सन को गिफ्ट दे दिया। पता है बेटा कौन से साल में गिफ्ट दिया है? 2010-11 में फादर ने सन को ये लैंड गिफ्ट के तौर पे दे दिया। कॉपी कर लो। पहले बेटा मुझे एक दो बातों का जवाब दो। हमारे लिए असेसी कौन है बेटा? सन है, क्योंकि फादर तो गिफ्ट दे चुके बेटा, सन अब असेसी बन गया है हमारे लिए, क्योंकि लैंड की अगर सेल करेगा तो कौन सेल करेगा बेटा? सन करेगा। तो हमें तो सन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है बेटा। फादर के लिए तो मैं बता चुका हूं इसे ट्रांसफर नहीं माना जाएगा और फादर के हैंड्स में कोई कैपिटल गेन नहीं आएगा, बट सन जब इस लैंड की आगे सेल करेगा तो सन के हैंड्स में कैपिटल गेन आएगा। तो सन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना। पहले बेटा मुझे एक बात का जवाब दो, आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, cost of acquisition for son. बेटा सन के लिए इस लैंड की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को किसके बराबर माना जाएगा? जो भी प्रीवियस ओनर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होती है बेटा, सेक्शन 49 क्लॉज 1 याद करो, असेसी के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होती है? जो प्रीवियस ओनर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है। तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन सन के लिए होगी जो भी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन फादर के लिए है, है ना। तो सन की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालने के लिए आपको पहले फादर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन चाहिए। तो पहले बताओ बेटा, पहले क्या चाहिए? फादर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। तो मुझे चाहिए cost of acquisition for father, for father. अब सुनना बेटा, सुनना ध्यान से। और बेटा फादर ने ये लैंड 1 अप्रैल 2001 से पहले अप्लाई किया था, तो वही वाला रूल अब फादर के ऊपर भी एप्लीकेबल हो जाएगा। बताओ फादर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी बेटा? यही वाला रूल एप्लीकेबल हो जाएगा, यही वाला। फादर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी? जो भी फादर की एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है या फिर fair market value as on first April 2001, दोनों में से जो भी हायर है वो फादर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन जाएगी। तो एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है 2 लाख, फेयर मार्केट वैल्यू है सपोज 5 लाख, तो दोनों में से जो भी हायर है, तो बताओ फादर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितनी बन गई बेटा, 5 लाख, और जो फादर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है वही सन की बन जाएगी। तो cost of acquisition for son कितनी हो गई बेटा, जो फादर की है, और फादर की कितनी आई, 5 लाख। लो ये सन की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बन गई। तो बेटा सन की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालने से पहले आपको फादर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालनी पड़ेगी, और क्योंकि फादर ने ये लैंड 1 अप्रैल 2001 से पहले खरीदा था तो वही वाला रूल अप्लाई हो जाएगा, एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और फेयर मार्केट वैल्यू एज ऑन 1 अप्रैल 2001, दोनों में से जो भी हायर है, जो हायर है वो फादर की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, और वही क्या बन जाएगी, सन की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। बेटा कॉपी कर लो इसे, फिर हम आगे चलते हैं, कॉपी कर लो, ठीक है। चलो अब एक रीडिंग करेंगे, या मैं चलो पहले एक बात आपको बता दूं, लिख लेते हैं रूल। देखो तो बेटा मुझे जो क्रक्स समझ आया ना इन दोनों पॉइंट्स का, वो क्रक्स क्या है, अगर आपने यानी असेसी ने या प्रीवियस ओनर ने असेट एक्वायर करा, या तो मैंने या मेरे फादर ने, प्रीवियस ओनर ने असेट एक्वायर करा 1 अप्रैल 2001 से पहले, तो बेटा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन किसको माना जाएगा? उस केस में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होगी actual cost of acquisition, actual cost of acquisition, ठीक है, और for assessee, for assessee oblique previous owner. बेटा एक बात बताओ, मैंने ये दोनों क्यों लिखे हैं, for assessee oblique previous owner? बेटा फॉर असेसी तब आएगा जब वो असेट असेसी ने खरीदा है, यानी मैंने खरीदा है, और प्रीवियस ओनर तब आएगा जब वो असेट मैंने नहीं खरीदा, मुझे तो गिफ्ट में मिला है बेटा, मेरे फादर ने खरीदा है। तो अगर मैं खरीदूंगा तो असेसी आएगा, मेरे फादर खरीदेंगे तो प्रीवियस ओनर आएगा। और fair market value as on first April 2001, दोनों में से which ever is higher, दोनों में से जो भी हायर है वो आपकी क्या बन जाएगी बेटा, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। ठीक है, कॉपी करो इसे। तो मैं लिख, लिख दूं यहां पर, असेसी कब आएगा, इफ परचेज्ड बाय असेसी, और प्रीवियस ओनर कब आएगा, if purchased by previous owner. तो अगर मैं खरीदूंगा तो बाय असेसी आएगा, मेरा आएगा। अच्छा, अगर मैं नहीं, मुझे तो गिफ्ट में मिला है, मेरे फादर ने खरीदा तो, तो फादर की आ जाएगी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। ठीक है, चलो देखो बेटा, अब रीडिंग मारते हैं। तो बेटा इस केस में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन किसको माना जाएगा, कॉस्ट टू असेसी और प्रीवियस ओनर। मैंने बताया असेसी कब आएगा, जब असेसी ने खरीदा। प्रीवियस ओनर तब आएगा जब प्रीवियस ओनर खरीदेगा, एज द केस में भी, और fair market value as on first April 2001 whichever is higher. Clear हुआ बेटा? ये उन असेट्स के लिए है जो खरीदे गए हैं फर्स्ट अप्रैल 2001 से पहले। अब बेटा कुछ नोट्स भी मैंने यहां पर आपको लिखवाए हैं, पढ़ना जरा। This option is not available for depreciable assets. बेटा याद रखना, ये वाला ऑप्शन डेप्रिसिएबल असेट्स के लिए आप यूज नहीं कर सकते। तो याद रखना, एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और fair market value as on first April 2001, ये वाला ऑप्शन, दोनों में से which ever is higher, ये वाला ऑप्शन डेप्रिसिएबल असेट्स के केस में अवेलेबल नहीं होगा। अच्छा, फिर the option is not available in case of goodwill of a business, brand, trademark, tenancy rights, loom hours, route permit, right to manufacture, whether self generated और परचेज। सिंपल वर्ड्स में बोलूं तो बेटा ये वाला ऑप्शन इनटेंजिबल असेट्स के लिए भी अप्लाई नहीं करता है। ये जो हमने सेक्शन पढ़ा है ना, ये, ये इनटेंजिबल असेट्स के ऊपर भी अप्लाई नहीं करेगा। ठीक है, तो ये वाला बेनिफिट बेटा दो असेट्स के केस में नहीं है, डेप्रिसिएबल असेट्स के केस में आप इस बेनिफिट को अवेल, अवेल नहीं कर सकते और इनटेंजिबल असेट्स के केस में आप इस बेनिफिट को अवेल नहीं कर पाओगे। ठीक है, और थर्ड बेटा इंपॉर्टेंट, सुनना बेटा ध्यान से, थर्ड क्या है? In case of immovable property, बेटा इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में जरा देखना, और ये अमेंडमेंट है बेटा, fair market value as on 1 April 2001 shall not exceed stamp duty value wherever available of such asset as on 1 April 2001। बेटा मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। अब जो मैंने ये पॉइंट बताया है ना आपको, ये मैं लिखवा, ये मैंने बताया है cost of acquisition of assets other than immovable property, लिख लेना बेटा, other than immovable property. Immovable property के लिए क्या रूल एप्लीकेबल है वो मैं अलग से बताऊंगा बेटा, लिख लो। ये वाला रूल जो मैंने अभी बताया है, ठीक है, ये सिर्फ बाकी असेट्स के लिए है, other than immovable property. Immovable property के ऊपर अप्लाई नहीं करेगा। छोटा सा चेंज है बेटा। क्या चेंज है सर? देखो बेटा, इमूवेबल प्रॉपर्टी, तो फिर मैं एक चेंज और कर दूं, यहीं पर कर देता हूं बेटा। लैंड काट दो, लैंड तो इमूवेबल प्रॉपर्टी हो गई ना बेटा। ज्वेलरी कर दूं, लो ज्वेलरी परचेज्ड, यहां पर भी ज्वेलरी कर देता हूं, है ना, ये याद रहेगा आपको, ज्वेलरी। लो बेटा, ठीक है, लैंड काट दो आप लोग भी, ज्वेलरी कर दो। लैंड की आप बात करते हैं, समझ आया? चलो अब देखो बेटा, इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में क्या रूल है बेटा। इमूवेबल प्रॉपर्टी में क्या क्या आ गया? लैंड आ गया, लैंड एंड बिल्डिंग आ गया, है ना बेटा। इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में पता है रूल क्या है? सुनो, अगर असेसी ने या प्रीवियस ओनर ने कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीदी है 1 अप्रैल 2001 से पहले खरीदी है बेटा, ठीक है, जैसे ऊपर वाले केस में लैंड खरीदा था 95 96 में, तो उस केस में बेटा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन पता है किसे मानी जाती है बेटा? वही same actual cost of acquisition, जो भी एक्चुअल है। और अब ये देखना, और, और fair market value oblique stamp duty value which ever is lower, और इन दोनों में से, इन दोनों में से which ever is higher, इन दोनों में से which ever is higher. Confusion नहीं करना है बेटा, मैं समझाऊँगा अभी। ये इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए बेटा S D V stands for stamp duty value, stamp duty value, ठीक है, जिसे बेटा हम लोग लेमैन लैंग्वेज में ना हम लोग नाम देते हैं सर्कल रेट। आपने शायद अपने फैमिली में कभी सुना भी हो सर्कल रेट। बेटा हर इमूवेबल प्रॉपर्टी का ना एक सर्कल रेट होता है, उसकी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू होती है। बेटा स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू का रेलेवेंस बस पता है क्या है? गवर्नमेंट आपसे, गवर्नमेंट आपसे जब आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हो ना, तो गवर्नमेंट आपसे बेटा स्टैम्प ड्यूटी लेती है, और जो स्टैम्प ड्यूटी कैलकुलेट होती है ना, वो इस स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू पे कैलकुलेट होती है। तो गवर्नमेंट कितनी स्टैम्प ड्यूटी आपसे लेगी, that will be determined on stamp duty value. मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ बेटा एक, देखो कैसे होएगा इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में। चलो, land purchased in 95-96 for rupees 2 lakh, for rupees 2 lakh, ठीक है। अच्छा फिर लिखो fair market value as on 1 April 2001, market value है उस दिन की 5 lakh, but stamp duty value as on 1 April 2001 है 3.5 लाख रुपए। मतलब गवर्नमेंट आपसे स्टैंप ड्यूटी कितने रुपए पे लेगी बेटा? 3.5 लाख पे लेगी। अब इसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कैसे निकालोगे? देखो पहले आएगा एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, और बताओ बेटा एक्चुअल में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 2 लाख है, वो आ गया। और बेटा अपना फेयर मार्केट वैल्यू और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू में से, दोनों में से यहां पर कौन सा आएगा बेटा? दोनों में से जो भी लोअर है बेटा वो आएगा, जो भी लोअर है। तो फेयर मार्केट वैल्यू और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू में से लोअर कौन सा है बेटा? स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लोअर है।
ठीक है, तो वो आ जाएगी। तो fair market value oblique stamp duty value, दोनों में से जो भी लोअर है, और लोअर आ रही है साढ़े तीन लाख रुपए। अब इन दोनों में से करना जो भी क्या है, हायर है। तो बेटा आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आपकी कितनी बनेगी, रुपीस 3.5 लाख। ये आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आएगी। ये बेटा एक नया पॉइंट है जो इस बार ऐड किया गया है, तो अमेंडमेंट है ये आपकी, ये आपकी अमेंडमेंट है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है इस बार के एग्जाम्स के लिए अमेंडमेंट। पहले बेटा इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर भी वही रूल था जो बाकी असेट्स के लिए था, मतलब एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और फेयर मार्केट वैल्यू दोनों में से जो भी हायर है। अब ये स्टैंप ड्यूटी वैल्यू वाला पॉइंट नया है जो ऐड किया गया है, कॉपी कर लो जी। बेटा समझ आया है सबको? चलें आगे, चलो अगला बेटा, अगला है cost of acquisition of goodwill, trademark, brand name, copyrights etcetera, patents etcetera, मतलब इनटैंजिबल असेट्स की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन की बात कर रहे हैं। हेडिंग लिखो, cost of acquisition of intangible assets. और बेटा हम ना इनटैंजिबल असेट्स के लिए एग्जाम्पल बेटा गुडविल का लेके चलेंगे, गुडविल का, ठीक है, उससे क्लैरिटी होगी, ठीक है। तो मैं एग्जाम्पल किसका लूँगा, गुडविल का। बेटा आप लोगों ने पढ़ा हुआ है गुडविल दो तरीके की होती है बेटा, एक तो होती है सेल्फ जनरेटेड गुडविल, एक होती है सेल्फ जनरेटेड गुडविल और एक होती है परचेज्ड गुडविल। तो एक है सेल्फ जनरेटेड और एक है परचेज्ड।
बेटा सेल्फ जनरेटेड गुडविल क्या होती है? बेटा वो गुडविल जो business over a period of time खुद जनरेट करता है। तो सेल्फ जनरेटेड गुडविल क्या होती है? वो गुडविल जो business over a period of time खुद जनरेट कर लेता है। तो बेटा आप लोग, आप लोग कोई बिजनेस करते हो, जैसे जैसे आप लोग बिजनेस करते जाओगे बेटा आपका नाम, रेपुटेशन मार्केट में बढ़ती जाएगी, ठीक है। इस रेपुटेशन, ये जो इंक्रीज आ रहा है आपकी रेपुटेशन में, इसे हम क्या कहते हैं? गुडविल, ठीक है। और बेटा परचेज्ड गुडविल क्या होती है? परचेज्ड गुडविल वो होती है जिसके लिए, जिसके लिए कंसिडरेशन पे किया जाता है कैश में, उसे हम क्या कहते हैं? परचेज्ड गुडविल। और ये बेटा पता है जनरली कब होता है? एक बिजनेस जब दूसरे बिजनेस को टेक ओवर करता है ना, खरीदता है, तो आप उस बिजनेस के सारे असेट्स को भी टेक ओवर करते हो और आप उस बिजनेस की सारी लायबिलिटीज को भी टेक ओवर करते हो। और असेट्स में बेटा आप एक असेट उस बिजनेस का और टेक ओवर करते हो, कौन सा? गुडविल। तो याद रखना, जब एक बिजनेस दूसरे बिजनेस को एक्वायर करता है ना, तो वो उस बिजनेस की गुडविल को भी क्या करता है? एक्वायर करता है, और बदले में वो कंसिडरेशन पे करता है कैश में। This goodwill is known as purchase goodwill. Clear हुआ बेटा सबको? अच्छा, अब बेटा सेल्फ जनरेटेड गुडविल को मैं दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूं। एक होती है self generated goodwill of business और एक होती है self generated goodwill of profession, ठीक है। अच्छा, परचेज्ड गुडविल को भी मैं दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूं, एक्वायर्ड बाय असेसी और दूसरा एक्वायर्ड बाय प्रीवियस ओनर। आप लोग पूरा लिख लेना बेटा, एक्वायर्ड बाय असेसी और एक्वायर्ड बाय प्रीवियस ओनर। बना लो ये चार्ट, बना लो, फिर आपको समझाता हूं। लो कॉपी करो यहां तक।
सिंपल सिंपल बेटा एक बात सुनो, सेल्फ जनरेटेड गुडविल, बेटा एक बात बताओ, सेल्फ जनरेटेड गुडविल के लिए, के लिए आपने कोई कंसिडरेशन पे थोड़ी ना करा है। ये तो गुडविल वो है जो आपके बिजनेस ने खुद जनरेट कर ली over a period of time, ठीक है। आपने कोई कंसिडरेशन इस गुडविल के लिए पे नहीं करा है। तो सिंपल बात है बेटा, सेल्फ जनरेटेड गुडविल की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को निल माना जाता है। ऑब्वियस सी बात है ना, निल ही होगा। आपने कोई कंसिडरेशन इस गुडविल के लिए पे थोड़ी ना कराए, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल। सुनना बेटा, ये किसके लिए था? बिजनेस की गुडविल के लिए। बिजनेस की सेल्फ जनरेटेड गुडविल की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को जीरो माना जाता है बेटा। बेटा कोई कंसिडरेशन जब पे ही नहीं करा तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी? निल। ये तो वो गुडविल है जो आपके बिजनेस ने खुद जनरेट कर ली over a period of time, ठीक है। अब सुनना बेटा, एक एक्सेप्शन है इस रूल का, प्रोफेशन। ध्यान से सुनना बेटा। बेटा पता है क्या उन्होंने क्या कहा? Profession, self generated goodwill of a profession की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल नहीं होगी बेटा, कैपिटल गेन ही निल हो जाएगा बेटा, कैपिटल गेन ही निल होगा, मतलब no capital gain will arise. समझना, मैं जरा थोड़ा सा आपको जरा समझाता हूँ डिफरेंस क्या है दोनों में बेटा। बहुत जमीन आसमान का डिफरेंस है। बिजनेस की सेल्फ जनरेटेड गुडविल की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को जीरो माना गया है, कैपिटल गेन जीरो नहीं है बेटा, कैपिटल गेन आएगा but cost of acquisition nil होगी, ठीक है। याद करो बेटा, याद करो, मैं आपको चलो एग्जांपल देके समझाता हूं। ये देखो, ये देखो एग्जांपल देखो, ये देखो, बिजनेस की बात कर रहा हूं पहले, बिजनेस की। देखो बेटा, एक पर्सन था मिस्टर ए, बिजनेस है बेटा उसका, ठीक है। तो उसने 20 साल बेटा ये बिजनेस करा, 20 इयर्स, तो उसके बिजनेस ने 20 इयर्स में गुडविल जनरेट करी होगी बेटा। 20 सालों में अच्छा नाम, अच्छा रेपुटेशन, अच्छी इमेज उसने बेटा मार्केट में बनाई होगी, तो 20 साल में गुडविल तो उसने जनरेट कर ली होगी। इस गुडविल को क्या नाम दे रहे हैं? Self generated. अब सुनो बेटा, मिस्टर ए ने क्या करा, अपना बिजनेस अपना बिजनेस बेटा सेल कर दिया। किसको? उसने अपना बिजनेस सेल कर दिया मिस्टर बी को। Point clear. अब मुझे एक बात का जवाब आप सब दो, जब मिस्टर ए मिस्टर बी को बिजनेस सेल करेगा तो बिजनेस के साथ-साथ एक और चीज भी तो सेल होगी ना बेटा, कौन सी बताओ? गुडविल भी सेल होगी। कौन सी गुडविल? सेल्फ जनरेटेड गुडविल भी सेल होगी बेटा। और पता है बेटा ये गुडविल कितने की सेल हुई? 5 लाख रुपए की। तो गुडविल कितने की बिकी? 5 लाख की। बाकी असेट्स के अलावा, बाकी असेट्स को तो छोड़ दो, सिर्फ गुडविल, गुडविल कितने की बिकी है बेटा? ए की 5 लाख रुपए की। ठीक है, तो अगर मैं ए के हैंड्स में बेटा कैपिटल गेन निकालूं, याद करो मैंने क्या कहा था बेटा, हमेशा से मैं एक बात बोल रहा हूं, कैपिटल गेन निकालने के लिए आपको प्राइमरीली बेटे दो चीजें चाहिए आपको। एक तो चाहिए full value of consideration, main दो चीजें चाहिए बेटा। तो बताओ गुडविल मार्केट में कितने की बिकी? 5 लाख। तो ये तो आ गया full value of consideration minus cost of acquisition. बेटा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इस सेल्फ जनरेटेड गुडविल की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी? निल होगी बेटा। कोई कंसिडरेशन थोड़ी ना आपने पे करा था इस गुडविल के लिए, ये तो आपके बिजनेस ने खुद जनरेट करी over a period of time. तो कितने रुपए का कैपिटल गेन आ गया बेटा? 5 लाख रुपए का कैपिटल गेन आएगा। किसका? बिजनेस का। ठीक है, और बेटा अज्यूम करो इसी एग्जांपल में अगर ये केस बेटा बिजनेस का ना होता, प्रोफेशन का होता, तो बेटा प्रोफेशन के केस में क्या कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल नहीं है, कैपिटल गेन ही निल है। No capital gain will arise, capital gain ही नहीं आएगा। ये एक्सेप्शन रखा गया है प्रोफेशन के केस में। तो बेटा बिजनेस के केस में कैपिटल गेन आ रहा है 5 लाख का, बट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आपकी निल है, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल है। बेटा प्रोफेशन के केस में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन नहीं, कैपिटल गेन ही निल है बेटा, कैपिटल गेन ही नहीं आएगा। बिजनेस के केस में कैपिटल गेन आएगा, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल है। प्रोफेशन के केस में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल नहीं है, कैपिटल गेन ही निल है। डिफरेंस बेटा समझ आया? कॉपी करो इसे। ये केस हो गया सेल्फ जनरेटेड का।
बेटा समझ आ गया? आगे चलें। ये तो हो गया सेल्फ जनरेटेड का। अच्छा, परचेज गुडविल में बेटा ज्यादा दिक्कत नहीं है। अच्छा मुझे बताओ, परचेज गुडविल, गुडविल परचेज करी गई है मतलब खरीदी गई है, पैसे दे के खरीदी गई है, और किसने खरीदी है? असेसी ने। तो बेटा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी? Actual cost of acquisition. Actual मतलब जितना पैसा दिया है बेटा, उस गुडविल का जितना पैसा दिया है वो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आ गई। इसी केस में बताओ ना, इसी केस में बी के पॉइंट ऑफ व्यू से बताओ, बी के पॉइंट ऑफ व्यू से बी ने बेटा इस गुडविल का कितना रुपए दिया? 5 लाख। तो ये बी की क्या बन गई? Cost of acquisition. भाई ए के लिए कंसिडरेशन है, बी के लिए तो कॉस्ट है। तो जो भी एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है वही आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मानी जाएगी, है ना। अच्छा, और इसमें भी बता दो बेटा, अब वो गुडविल मैंने नहीं खरीदी, मैंने नहीं खरीदी, मेरे फादर ने पे करे थे बेटा, मैंने कंसिडरेशन नहीं दिया है, मेरे फादर ने कंसिडरेशन दिया था। तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी? Actual cost of acquisition for previous owner. बेटा रूल तो सब में ये सेम ही चल रहा है ना, तो जो प्रीवियस ओनर की कॉस्ट है वही मेरी कॉस्ट हो जाएगी ना। बात समझ आई बेटा? मेरे पास तो बिजनेस, मेरे पास तो बिजनेस विरासत में आया है, बात समझो, मेरे पास तो बिजनेस विरासत में आया है, सन के पास बिजनेस फादर की डेथ के बाद आया है बेटा, विरासत में, इनहेरिटेंस के थ्रू। फादर ने वो बिजनेस खरीदा था बेटा, फादर ने बिजनेस खरीदा था, सन के पास तो विरासत में आया है वो बिजनेस, फादर ने वो बिजनेस खरीदा था, और जब जिससे खरीदा था ना, फादर ने उसको गुडविल का 5 लाख रुपए दिया था, मतलब अमाउंट मैंने नहीं दी है, फादर ने दी है बेटा। तो जो भी उनकी कॉस्ट होगी वही मेरी कॉस्ट बन जाएगी। बेटा समझ आया है सबको? ये आपकी हो गई cost of acquisition for intangible assets. Copy कर लो। क्लियर हुआ बेटा सबको? ठीक है, चलो चलो बाकी इसमें, अ, सेक्शन 50 है, ऑलरेडी वैसे हम ये पढ़ चुके हैं बेटा। डेप्रिसिएबल असेट्स का आपने पीजीबीपी में बेटा सेक्शन 32 पढ़ा था जो डेप्रिसिएशन के ऊपर था। मैं जरा उसी पे दोबारा से जाऊं, देखो बेटा करा हुआ है हमने। Cost of acquisition of depreciable assets, ठीक है, सेक्शन 50। बेटा ये सेक्शन करने से पहले एक बार सेक्शन 32 का मैंने एक चार्ट बनवाया था बेटा आपको। मैंने कहा था कि एक मयान में दो तलवारें नहीं आती हैं बेटा, या तो डेप्रिसिएशन आएगा या कैपिटल गेन और कैपिटल लॉस आएगा, दोनों चीजें एक साथ नहीं आती हैं, या डेप या कैपिटल गेन और कैपिटल लॉस, ठीक है। तो मैं उसी कैपिटल गेन और लॉस की बात कर रहा हूं बेटा, याद करो जरा, मैंने कहा था कैपिटल गेन और लॉस दो ही केसेस में आता है बेटा, तीसरा केस नहीं है कोई, दो ही केसेस में। पहला केस, पहला केस ऑल असेट्स, एक बार ना वो सेक्शन जरूर देखना, all assets in block are sold, ये तो पहला केस है। ब्लॉक में, आपके ब्लॉक में जितने असेट्स थे, जितने असेट्स थे वो सारे के सारे बिक गए बेटा। बेटा इस केस में ना कैपिटल गेन भी आ सकता है और इस केस में कैपिटल लॉस भी आ सकता है बेटा, दोनों आ सकते हैं। चलो बताओ कब कैपिटल गेन आएगा, कब कैपिटल लॉस आएगा। बेटा सेक्शन 32 में मैंने एक स्टेटमेंट बनवाई हुई है शोइंग डेप्रिसिएशन, उसको दिमाग में बेटा इमेजिन करो। वो स्टेटमेंट क्या थी? Opening WDV plus actual cost of assets acquired minus money received on sale. अब सुनो, सुनो बेटा, all assets in block are sold, बेटा इसमें कैपिटल गेन भी आ सकता है और लॉस भी। अब सुनो, अगर money received on sale exceed कर जाता है opening WDV plus actual cost of assets acquired को, अगर ओप-, अगर money received on sale opening WDV plus actual cost of assets acquired को एक्सीड कर जाता है बेटा, तो इस केस में आएगा कैपिटल गेन।
इस केस में आएगा कैपिटल गेन। और अगर, और अगर money received on sale is less than opening WDV plus actual cost of assets acquired, तो इस केस में आता है बेटा कैपिटल लॉस। बेटा एक बात बताओ, ये जो वर्ड्स यूज करे हैं मनी रिसीव्ड ऑन सेल वगैरह वगैरह, बेटा इसको अपने कैपिटल गेन चैप्टर के हिसाब से अब बोलो। ये जो वर्ड है money received on sale, what do you mean by money received on sale बेटा? मनी रिसीव्ड ऑन सेल क्या है? कुछ नहीं बेटा, आपके इस चैप्टर के हिसाब से full value of consideration, money received on sale, बेच के जो पैसा आया, it is nothing but full value of consideration. अच्छा सर ये क्या है फिर? Opening WDV plus actual cost of assets acquired, opening WDV plus actual cost of assets acquired. बेटा this is, this is nothing but cost of acquisition. इसी को माना जाता है सेक्शन 50 के हिसाब से कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, इसी को माना जाता है cost of acquisition as per section 50। तो जब आप फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन में से यानी मनी रिसीव्ड ऑन सेल में से माइनस करोगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन यानी opening WDV plus actual cost of assets acquired, तो आपका कैपिटल गेन और कैपिटल लॉस आ जाएगा। बात समझ आई बेटा? ये तब था अगर सारे असेट्स, ब्लॉक के सारे असेट्स बिक गए बेटा। कॉपी कर लो पहले, लो कॉपी करो, फिर आगे कराता हूं। अब बेटा दूसरा केस कौन सा था? दूसरा था all assets in block are not sold. बेटा सारे असेट्स जो ब्लॉक में थे, सारे असेट्स जो ब्लॉक में थे, सारे नहीं बिके हैं, सारे नहीं बिके हैं। बेटा जनरली पता है क्या, इस केस में ना कैपिटल गेन कैपिटल लॉस नहीं आता है।
डेप्रिसिएशन। ब्लॉक के सारे असेट्स नहीं बिके हैं, मतलब ब्लॉक खत्म नहीं हुआ है, ब्लॉक एग्जिस्ट करता है। तो ऑब्वियस सी बात है बेटा, ब्लॉक एग्जिस्ट करता है तो डेप तो लगेगा। एक भी असेट है अगर ब्लॉक में तो डेप तो लगेगा, और डेप लगेगा तो कैपिटल गेन कैपिटल लॉस आएगा नहीं। सिर्फ एक केस है बेटा इसमें, सिर्फ एक केस है जब जब कैपिटल गेन कैपिटल लॉस आएगा, डेप नहीं आएगा। और वो केस पता क्या है? अगर money received on sale exceed कर जाए opening WDV plus actual cost of assets acquired को। थोड़ा सा वो स्टेटमेंट याद करो बेटा, money received on sale exceed कर रहा है opening WDV plus actual cost को। उस स्टेटमेंट में वैल्यूज फिट करके देखो बेटा, money received on sale exceed कर रहा है तो बेटा WDV for depreciation purposes negative हो जाएगी बेटा। और मैंने कहा था WDV for depreciation, WDV negative थोड़ी ना हो सकती है बेटा, एट दी मैक्स जीरो ही तो हो सकती है। तो अगर money received on sale exceed कर गया ना opening WDV plus actual cost of assets acquired को, तो डब्ल्यूडीवी नेगेटिव हो जाएगी और वो हो नहीं सकती। तो डब्ल्यूडीवी को क्या लोगे? जीरो लोगे। डब्ल्यूडीवी जीरो तो डेप जीरो, और डेप जीरो हो गया इसका मतलब कैपिटल गेन और कैपिटल लॉस आएगा। लेकिन बेटा इस केस में कैपिटल लॉस नहीं आ सकता ना, सोचो, money received on sale exceed कर रहा है opening WDV plus actual cost of asset acquired को। मनी रिसीव्ड ऑन सेल मतलब क्या? Full value of consideration exceed कर रहा है opening WDV plus actual cost of asset acquired को, मतलब full value of consideration cost of acquisition को एक्सीड कर रहा है, तो लॉस कैसे आएगा? कैपिटल गेन आएगा ना। पढ़ा हुआ है बेटा ये तो हमने, तो एक बार सेक्शन 32 जरूर रेफर करना। बस इस सेक्शन में हमने क्या पढ़ा है? Cost of acquisition of depreciable assets किसको माना जाएगा? तो opening WDV plus actual cost of assets acquired को क्या माना जाएगा? Cost of acquisition. Opening WDV of block plus actual cost of assets acquired. इसे बेटा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन माना जाएगा as per section 50 of depreciable assets. बेटा जरूर इस सेक्शन को पढ़ने से पहले एक बार सेक्शन 32 जरूर खोल के पढ़ लेना। चलो इस लेक्चर में इतना ही करते हैं, बाकी नेक्स्ट में करते हैं। बेटा तीन पॉइंट्स हमने इस वाले, अ, लेक्चर में कवर करे, मेरे ख्याल से तीनों क्लियर हुए, पक्का? चलो बाकी नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं। Till then thank you.